हाई दिस जोगंदर सिंग और वाचिंग नियुमेरिका मैट्स शुदेंट्स तोड़ेश क्वेश्चिन इस फ्रॉम क्लास एर्थ एक्सराइज 1.2 क्वेश्चिन नंबर 5 पार्ट 1 रेशनल नंबर चैप्टर से काफी इंपोर्टेंट क्वेश्चिन है ये और बहुत बार क् एक्वेश्चिन में आता है तो क्वेश्चिन क्या है आपका फाइंट फाइव रेशनल नंबर बिट्विन 2 अपन 3 एंट 4 अपन 5 फॉर सॉल्वेंग दिस जस्टेक असाइड इस क्वेश्चिन हेर अन् दिस इस आवर क्वेश्चिन इन रुटन फॉर्म जस्ट हमने इसे गया था और इसको सॉल्व करने के जो कई मैथर्ड्स है उनमें से हमारा जो फैवरेट मैथर्ड है वो है बाई इक्वेटिंग देनोमिनेटर्स बिकॉज बाई दिस मैथर्ड जितने भी नंबर आप चाहो इंसर्ट कर सकते हो उसमें नो लिमिट है आप थाउजन नंबर भ हमें डिनोमिनेटर इनके एक्वेट करने हैं दोनों के अलग अलग है यहां पे लेफ्ट में 3 है और राइट में हमारा डिनोमिनेटर है 5 दोनों को एक्वेट करने का बैस तरीका लेफ्ट डिनोमिनेटर को राइट डिनोमिनेटर से मल्टिपल करो और राइट वाले डिनोम denominator में 5 से multiple करेंगे तो हमें numerator में भी करना पड़ेगा, so we will multiply this left side by 5 upon 5 and we will multiply this right side by 3 upon 3, just like this, तोनों को calculate करो, left side में हमें 2 into 5 that means 10 numerator में है और 3 into 5 that means 15 denominator में है, right में हमारे पास क्या है, 4 into 3 12 numerator में and 5 into 3 that means 15 is in denominator, so after calculating all the things, we have 10 upon 15 and 12 upon 15, यहाँ पे same denominator है हमारे पास और numerator हमारा एक का 10 है और दूसरे का 12 है, so we can clearly say that left portion is smaller and right portion is greater than, because 12 हमारा always greater है 10 से, चलिए अब हमें कितने number चाहिए थे इनके बीच में, 5 number चाहिए थे, तो 5 numbers insert करने के लिए हमें क्या चाहिए, यहाँ पे हमारे पास 10 है, 10 के बाद में आप 12 तक जितने भी possible number है, देखो count करो, 11 and 12, एक number हम इसमें insert कर सकते हैं, तो इससे तो हमारा काम बनेगा नहीं, तो इस तरह की जो conditions होती हैं, इनमें हम क्या करते हैं, denominator सेम होने के बाद भी अगर हमें और number बढ़ा करने की जरूत है, तो बेटर है 10 upon 10 या 100 upon 100 से multiple कर दो, दोनो rational numbers को, यहां हमारा 10 upon 10 से काम हो जाएगा, तो हमने लिया 10 upon 10 दोनो तरफ, after calculating, we have 100 upon 150 in the left side, and 120 upon 150 in the right side, अब numerator में हमारे पास 100 और 120 है, तो 100 से greater and 120 से below, जितने भी numbers हैं, उनमें से हम कोई से भी 5 numbers चूज कर सकते हैं, तो हमारा answer आ जाएगा, तो चलो, first of all, हम 5 numbers के लिए blank space बना लेते हैं, just like this, denominator हमारा सब में 150 अगर हम रखेंगे, तो numerators में 100 से 120 तक आप कोई भी 5 numbers चूज कर सकते हो, हमने चूज किया first number, ये 102, second number हमने चूज किया है 105, third number चूज किया है हमने 106, and then 108, and now we have 110, and then 120 के बीच में जितने number हैं, चाहो तो आप उनमें से भी कोई use कर सकते हो, हमने ये वाले चूज किये हैं, अब ये हमारा actual number जो था, वो था 2 upon 3 and 4 upon 5, तो ये left वाला number 2 upon 3 की form में नहीं है, और right side वाला number भी 4 upon 5 की form में नहीं है, तो better है हम इनको cut करके देखे, तो cut करने में हमें क्या मिलता है, इसको हम 50 से cut करके देखते हैं, तो 50, 100 और 150 को divide करके क्या देता है, 2 और 3, तो हमारा left side हो गया 2 upon 3, which is same as this 2 by 3, and right side में हम इसको 30 से divide कर देते हैं दोनों को, तो हमें मिलता है 4 upon 5, so after calculating, we have this 2 by 3 in the left side, and 4 upon 5 in the right side, और यह जो in between numbers हैं हमारे, 102 upon 150, 105 upon 150, 106 upon 150, and so on, this is our required answer, और जिन लोगों को एक साथ material चाहिए, वो वीडियो को pause करके, easily इसको no down कर सकते हैं, So students, मेरे वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं, then hit the like button, subscribe this channel, and share these videos with your friends, and yes, press the bell icon, so that मेरा एक भी नया वीडियो आप मिस न करें, That's it for today, thanks for watching,